अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है sohaib, हाज़िर हूँ एक नई वीडियो के साथ। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक 5 marla का घर जिसका ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है। इसका मुकम्मल नक्शा आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। 5 marla ग्रे स्ट्रक्चर बनाने पर कितनी लागत आती है। इसके अलावा ये 5 marla grey structure house for sale है, तो अगर किसी ने ये घर ख़रीदना हो तो आप ख़रीद भी सकते हैं। तो एक वीडियो में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलने वाली है। वीडियो मुकम्मल देखिएगा ताकि आप लोगों को मुकम्मल इन्फॉर्मेशन मिल सके। और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अभी आप लोगों ने राइट और लेफ़्ट साइड से गली का व्यू देखा है। ये घर लाहौर, अ, बहरिया टाउन जिन्ना ब्लॉक में मौजूद है। तो इस घर की ग्रे स्ट्रक्चर की लागत भी आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। ये घर अगर आप लोगों ने ख़रीदना हो तो ये आप लोगों को कितने का मिलेगा ये भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। साथ साथ घर का नक्शा भी आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। तो अभी हम गैराज में थे, गैराज सामने टीवी लाउंज की एंट्रेंस है। टीवी लाउंज के एंट्रेंस से घर के अंदर एंटर होते हैं। गैराज में आप लोग बड़ी गाड़ी आसानी के साथ खड़ी कर सकते हैं। तो ये है जी टीवी लाउंज और ये है बेडरूम और बेडरूम के साथ है किचन, ओपन किचन है और टीवी लाउंज के साथ ही ओपन ड्राइंग रूम है। ये हमारा जी ड्राइंग रूम है, सामने सामने खिड़की है और गैराज में, गैराज से आप लोग, अ, ड्राइंग रूम में एंटर हो सकते हैं। और ये है जी बीम जो कि टीवी लाउंज और ड्राइंग रूम को सेपरेट करता है। यह है बेडरूम। बेडरूम का अंदर से आप लोगों को, अ, दिखा दें, सामने निश बनाई गई है और बेडरूम के साथ अटैच वाशरूम है। ये सामने वाशरूम है। तो ये है जी बेडरूम ग्राउंड फ्लोर का। ये है ग्राउंड फ्लोर का नक्शा। अभी ये स्टेज जा रही हैं, अ, आपके फर्स्ट फ्लोर के ऊपर, तो चलते हैं फर्स्ट फ्लोर का ऊपर से देखते हैं। आजकल pakistan में, अ, 5 marla ग्रे स्ट्रक्चर बनाने की जो लागत आ रही है वो तकरीबन, अ, 30 से बत्तीस हज़ार रुपये, अ, ग्रे स्ट्रक्चर पर लग जाता है 5 marla पर। तो ये है जी, अभी हम आ चुके हैं टीवी लाउंज में फर्स्ट फ्लोर के। आरसीसी स्लैब डाली गई है और ये स्टेज जा रही हैं आपके सेकंड फ्लोर पे, यानी कि छत के ऊपर जी। तो ये स्टेज के सामने किचन था और ये बैक साइड पे बेडरूम है। बेडरूम में निश बनाई गई है, आप देख सकते हैं बेड की जगह पे। और ये है जी आप लोगों का, अ, कैबिनेट्स का एरिया, यहाँ पे अलमारी बनेगी। तो, अ, ये बैक साइड पे विंडो और इसके साथ अटैच वाशरूम। इस घर की डिमांड है जो, अ, 1 करोड़ 10 लाख रुपए। ये आप लोगों को ग्रे स्ट्रक्चर बनेगा, आप लोग फिनिशिंग खुद करवा सकते हैं। अगर आप लोग फिनिशिंग करवाना चाहते हैं तो भी हम आप लोगों को फिनिशिंग कर देंगे, तो, अ, उसकी लागत अलग से होगी। और ये है ऊपर एक और बेडरूम फर्स्ट फ्रंट पे, इसके साथ भी अटैच वाशरूम है जी। तो ये आप देख सकते हैं बेडरूम, इसके साथ अटैच वाशरूम भी आप लोगों को दिखाते हैं जी। तो ये है वाशरूम अटैच।
आजकल pakistan में ग्रे स्ट्रक्चर की जो लागत है वो तकरीबन आप लोगों को बताई मैंने तीस से बत्तीस लाख रुपए आसानी के साथ पाँच मरला ग्रे स्ट्रक्चर पर लग जाता है। और ये है जी टेरेस, ये है फ्रंट पे टेरेस और ये फ्रंट एलिवेशन का डिज़ाइन है। इस घर की डिमांड आप लोगों को दोबारा बता दूं, एक करोड़ दस लाख रुपए इसकी डिमांड है ग्रे स्ट्रक्चर की जी। और ये स्टेयर्स जा रही हैं आप लोगों के सेकंड फ्लोर के ऊपर, यानी कि छत के ऊपर, ममटी के ऊपर। ऊपर भी एक स्टोर बनाया गया है और स्टोर के साथ अटैच वाशरूम भी है, उसको आप एज ए सर्वेंट क्वार्टर भी यूज़ कर सकते हैं। और ये ये है जी छत का एरिया और ये है सामने सर्वेंट क्वार्टर और साथ अटैच वाशरूम। और ये आप लोगों को व्यू दिखा दूं, ये बहरिया टाउन जिन्ना ब्लॉक में मौजूद है। सामने आप लोगों को ग्रैंड मॉस्क नज़र आ रही होगी। राइट साइड पे फ्रंट सामने पार्क है। सारे आलमोस्ट घर बने हुए हैं इर्द गिर्द जी। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करता हूँ आप लोग को वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़।